Hello guys, welcome back again to your own YouTube channel तो इस वीडियो में मैं आपके लिए रीडिंग के answers लेकर आया हूँ जो आपका आज exam हुआ है Passage 1, it was about memory, intelligence इसमें आपके true false not given and blanks type question थे तो सबसे पहले आपके true false की बात करें तो first true, second false, third not given, fourth not given blanks में आपका observation, skills, proficiency, recordings, emotions and discussions इसमें अभी भी कुछ blanks missing है तो आप comments में जरू लिखेगा second passage, it was about renewable energy इसमें आपके true false not given and matching type question थे so true false में आपका false, true not given, true false, true false matching में B, D, A, C, B, C so यह हैं आपके passage 2 के answers third passage, it was about advertising इसमें आपके last के answers ही students बता पाये थे जो matching the paragraph headings थे, उनके उनको याद नहीं थे so अगर किसी भी candidate को answers याद हूँ तो आप लीज कमेंट्स में जरू लिखेगा blanks में हैं आपके half a second, blind, attention, blink, awareness so यह थे आपके तीनो reading pass list के answers listening के answer की वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा and आज के exam में writing prediction पूरी तरह से हिट रही task 1 आपको वही exam में आया जो मैंने prediction वीडियो में अपनी mention कर रहा था काफी students ने ये video देखी थी और उन्होंने ये practice कर रहा था otherwise mostly students को आज के exam में task 1 में बहुत मुश्किल आई because stacked bar chart आया था और कई students ने इसको table chart में confuse भी कर दिया so this was the task 1 in today's exam जो मैंने आपको अलड़ी दिखाया भी है it was about a number of people per household in UK और जादतर institutes में stacked bar chart नहीं कराया जाता है तो कई बार students को मुश्किल आ जाती है इसमे and even task 2 भी आपको आज के exam में मेरी बुक में सही देखने को मिला दोनों task 1 and 2 साथ में ही 43 नंबर वाले आपको exam में देखने को मिले और जो भी students के पास मेरी ये बुक थी जुन्होंने ले रखी थी मेरे से ये बुक उनका exam बहुत अच्छा गया and इससे पहले भी exams में आपको इस बुक में से बहुत बार exam आ चुका है and आगे भी आएगा special book मैंने past exam material में से बना रखी है इसमें से आपको आने वाले exams में देखने को मिलेगा mocks text का मतलब है आपका कि दोनों मेंने task 1 and 2 साथ में बना रखी है और यह साथ में ही repeat होंगे आपके जब भी exam में आएंगे यह साथ में ही आपका repeat होगा सो जिसको भी यह books चाहिए होंगी writing की book है मेरे पास reading passage 1 की अलग से book बनाई है जिसमें सारे passage 1 है passage 2 की book अलग है और passage 3 की book भी अलग है listening की book भी है मेरे पास और आपको मालुम ही है कि मेरे जो listening वाला चैनल है मेरा listening for IELTS इस से बहुत बार listening repeat होती है Recently exam में listenings repeat हुई है आपकी और आगे भी होती रहेंगी Make sure कि मेरे listening वाले चैनल को भी आप subscribe करिएगा अभी से आपको बता रहा हूँ कि जो listening यहाँ डाल रखी है इन में से आपको आने वाले exams में जरूर section देखने को मिलेंगे यहीं से practice करिए and main channel पर भी मैं डालता रहता हूँ reading या जो भी important topic होते है so जिसको भी exam material चाहिए अगर आप interested है आप मेरे से यह ले सकते है and I will let you know the details की आपको कैसे क्या buy करना है बात करें उन students की जिनके band नहीं आ रहे है वो मेरे online batch को join कर सकते हैं यहाँ मेरे contact details अपनी दे दी हैं आपको and results आप मेरे Instagram page के उपर देखिए इसका link आपको description box में मिल जाएगा मेरे students के 8, 8.5 bands आ रहे हैं exams के अंदर और आपके भी आ सकते हैं एक batch में मैं जारा से जारा 4 से 5 student ही रखता हूं तो आपको जारा मुश्किल नहीं आएगी proper attention दी जाएगी सभी students के उपर so make sure कि अगर आपको improvement करनी है तो जल्दी enroll करिएगा fees भी मैंने affordable ही रखी है ध्यान रखें कि जो भी videos में upload करता हूं specially prediction की उनको अपने दोस्तों के साथ cousins के साथ share किया करें जो भी exam देने की सोच रहे हैं preparation कर रहे हैं best चीज ही होती है कि आप recently past exam में जो questions आये हैं उनको practice किया करें उसके repeat होने के chances maximum होते हैं thank you guys I'll see in the next video